हाई दोस्तों वेल्कम टू माई चैनल विडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है अगर आपने मेरे चैनल को सब्स्राइब नहीं किया है तो फ्लीज सब्स्राइब कर लीजे और साथी घंटी के बटन पे भी सरू क्लिक करें ताकि आपको मेरी आ यह पैनसोनिक का 4.4 लीटर का यह स्टीमर प्लस राइस कोकर है यह जैसे कि आप देख सकते हैं ओपर की तरफ जो बास्केट दिख रही है यह स्टीमिंग बास्केट है और यहां पे यह नीचे की तरफ इसका कंट्रोल पैनल है जिसमें कोकिंग और वांब दोनों ऑप्शन है तो यह आप ऊपर की तरफ देख सकते हो यह जो है यह स्टीमर बास्केट दिया हूँ है जिसमें हम काफी सारी चीज़ें स्टीम कर सकते हैं जैसे वेस्टेबल्स हो गई या मुमोस बना सकते हो धोकला वगरा काफी सारी चीज़ें और उसकी ओपर जो है वो धकन था धकन मैंने निखाल दिया और इसकी अक्सेसरी आई है मेशरिंग कप, स्पंज जिसे हम वाश करेंगे इसे और यहाँ पर एक स्पून आया है जिसे हमें जो भी हम कुक करते हैं इसी से निकालना है तो आप यह देख सकते हो यह स्टीमिंग बास्केट इस तरह की है और यह प्लास्टिक की होती है बहुत ही डेलिकेट होती है तो जब हम इसे यूज करें बहुत ही इसे ध्यान से यूज करना पड़ता है तो यह मैंने आपको स्टीमिंग बास्केट बता दी अब यह आप यह अंदर की तरफ देख लीज़े, यह है हमारा cooking pot, तो जिसमें हम यह rice cooker है, तो इसमें हमारी rice बना सकते हैं, जैसे हो गया white rice बना लो, बासमती rice, पुलाव, बिर्यानी बन जाती है, इसमें, veg बिर्यानी, veg पुलाव, chicken बिर्यानी, तो काफी कुछ हम इसमें बना सकते हैं, और यह आप देख सकते हो, यह plate है, जिसे हम अंदर रखते हैं, तो इसमें जो छोड़ी-छोटी holes हैं, इससे जो excess पानी है, वो drain हो जाता है, तो हम जब भी rice cook करते हैं, तो इस plate को इस सरसे नीचे रखकर, उसमें हम rice डालते हैं, और द three plug का plug pin है, तो आप इसे अपनी plug point पे easily डाल कर यूज कर सकते हैं, जैसे हमारे घर में कोई नई चीज आती है, तो जो tradition होता है, culture होता है, कि हम कोई भी अच्छी चीज, नई चीज की पूजा ज़रूर करते हैं, तो मैं इस तरह से करती हूँ, और मुझे अच्छा लगता है कि किसी भी नई चीज की शुरुआत करने से पहले, उसे हलका सा कुमकुम टीका लगाना मुझे अच्छा लगता है, तो यह रहा दोस्तों मेरा जो मैंने कुकर का review आपसे शेयर किया, मैं बहुत जल्दी इसमें अपना जो है rice डाल कर मैं आपको बताऊंगी कि किस तरह से य इसमें बहुत ही इसली बहुत ही जटपड बन जाता है और बहुत ही इसमें जो चावल खिले-खिले से बनते हैं, तो मैं आपको जरूर बताऊंगी उसकी अकली वीडियो में, तो दोस्तों यह रहा मेरा review on my panasonic 4.4 liter streamer plus rice cooker, अगर आपको अच्छा लगा है इस वीडियो को ए हुआ है